साथियों, Bihar में बिजली की क्या स्थिति थी, ये भी जग जाहिर है। गांवों में दो तीन घंटे बिजली आ गई तो भी बहुत माना जाता था। शहर में रहने वाले लोगों को भी आठ दस घंटे से ज्यादा बिजली नहीं मिलती थी। आज Bihar के गांवों में, शहरों में बिजली की उपलब्धता पहले के मुकाबले कहीं ज्यादा हुई है। साथियों, पावर, पेट्रोलियम और गैस से जुड़े सेक्टर में जो आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण हो रहा है, जो रिफॉर्म लाए जा रहे हैं, वो लोगों का जीवन आसान बनाने के साथ साथ उद्योगों और अर्थव्यवस्था को भी गति दे रहे हैं। कोरोना के इस कालखंड में अब एक बार फिर पेट्रोलियम से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के कार्यों ने गति पकड़ ली है। रिफाइनरी प्रोजेक्ट्स हो, एक्सप्लोरेशन या प्रोडक्शन से जुड़े प्रोजेक्ट हो, पाइपलाइन से हो, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन प्रोजेक्ट्स हो, ऐसे अनेकों प्रोजेक्ट्स या तो फिर से चालू हो चुके हैं या फिर नए शुरू किए गए हैं। इनकी संख्या कम नहीं है। ये आठ हजार से ज्यादा प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर आने वाले दिनों में छह लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि देश में, Bihar में गैस आधारित अर्थव्यवस्था के लिए कितने बड़े पैमाने पर काम चल रहा है। इतना ही नहीं, इन प्रोजेक्ट्स में जितने लोग पहले काम कर रहे थे वो वापस तो लौटे ही हैं, इनकी वजह से रोजगार के नए अवसरों की भी संभावनाएं बनी हैं।